Vande Mataram, my dear students. Today we will start our chapter number 6, Data Handling of Standard 2, Subject Maths. बच्चों आज हम पढ़ेंगे chapter number six data handling जिसमें हमने अगले वीडियो में कुछ डेटा थे जो स्टूडेंट के बर्थडे का लिस्ट था उसमें से हमने फिल करी थी ब्लैंक को और दूसरा था मैथ्स का जो रिजल्ट था मैथ्स मैथ्स का जो रिकॉर्ड था स्कोर था उसका एक था लिस्ट उसमें से अभी हमने जो क्वेश्चन के आंसर थे वो दिए थे। आज हम पढ़ेंगे वाटर फॉर हेल्थ के बारे में। जो वाटर होता है, पानी होता है, वो हमारे हेल्थ के लिए कितना अच्छा होता है, उसके लिए हम पढ़ेंगे। पहला है यहाँ पे लिखा है drink seven to nine glasses of water every day बच्चों, क्या करना चाहिए? हमें दिन में सेवन से नाइन ग्लास वाटर पीना चाहिए। पानी हमें बहुत ही ज्यादा पीना चाहिए क्योंकि वो बहुत ही अच्छा होता है हमारे सेहत के लिए। We all drink water every day हम सभी रोज पानी पीते हैं। It help us in digestion of food वो हमारे, हम जो खाना खाते हैं उसको डाइजेशन पाचन क्रिया होती है हमारे बॉडी में, उसके लिए वो पानी जो है वो बहुत ही अच्छा होता है हेल्प करता है डाइजेशन में। It also help us to remove waste from our body वो हमारे बॉडी में जो वेस्ट होता है, कचरा होता है, उसको रिमूव करने के लिए भी हेल्प करता है। किसके लिए हेल्प करता है वाटर हमारा जो, हमारे, हम जो खाना खाते हैं उसको डाइजेशन के लिए, उसके हम जो पाचन क्रिया होती है हमारे बॉडी की, उसके लिए वो हेल्प करता है। और हमारे बॉडी में जो वेस्ट कचरा जो होता है वेस्टिस होता है, उसको रिमूव करने के लिए भी जो वाटर है वो हमें हेल्प करता है। Talk to your friend and find out how many glasses of water do they drink in one day. आपको क्या करना है? आपके जो फ्रेंड्स है उसको पूछना है कि वो दिन में कितना ग्लास पानी पीता है। उससे आपको ये ऐसा लिस्ट तैयार करना है और उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है? क्वेश्चन है पीछे उसके आंसर देने हैं। तो ग्लास ऑफ वाटर यहाँ पे है नंबर ऑफ चिल्ड्रन मैं आपको यहाँ पे मेरे हिसाब से यहाँ पे ये फिल करवाती हूँ। तो थ्री ग्लास ऑफ वाटर है। अगर आपके फ्रेंड में सेवन बच्चे ऐसे हैं जिसने थ्री ग्लास ऑफ वाटर वो दिन में पानी पीते हैं। आगे देखिए, कितने ग्लास है? Four glass. Four glass water five बच्चे हैं वो पीते हैं। कितने हैं? Five glass. Five glass three बच्चे पीते हैं।
और सिक्स, सिक्स ग्लास दो, सिक्स ग्लास ऑफ वाटर टू बच्चे पीते हैं, और seven glass of water seven three three six और सेवन, सेवन ग्लास ऑफ वाटर शायद वन बच्चा ही पीता होगा। उसके अकॉर्डिंग मैंने ये लिस्ट बनाया है, उसके अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, फिल करेंगे ब्लैंक। यहाँ पे लाइफ, लाइफ स्किल है, लाइफ स्किल में है water left in bottle should not be throw in the sink. अगर आप, अ, स्कूल में जाते हो तब आप बोतल लेके जाते हो, उसमें अगर पानी बचा है तो आपको सिंक में डाल देना नहीं है, सिंक में थ्रो नहीं करना है। Use it for watering the plant. उसका जो, जो बचा हुआ वो जो वाटर है वो हमें कहाँ डालना है, प्लांट्स, प्लांट्स के पास डालना है, क्योंकि वो वाटर से पानी जो, जो हमारा वाटर है उससे जो पौधे हैं उसको भी पानी मिल सके। ओके, आगे है answer this question. Answer this question में है the number of children who drink three glass of water is. तो उसके लिए तो हमें वो अगला हमने जो चार्ट बनाया था वो देखना पड़ेगा। The number of children who drink three glass of water is, कितने बच्चे है जो थ्री ग्लास ऑफ वाटर पानी पीते हैं, तो हम देखते हैं आगे। यहाँ पे हम देखते हैं थ्री ग्लास ऑफ वाटर पानी कितने बच्चे पीते हैं, सेवन बच्चे। तो हम लिखेंगे ब्लैंक में सेवन। यहाँ पे हमें क्या लिखना है, seven. Second, one two three four five six seven, seven glass of water is drunk by blank student. कितने बच्चे हैं जो सेवन ग्लास वाटर पीते हैं, वैसा तो एक ही बच्चा था, तो हमें यहाँ पे लिखना है one. The maximum children drink blank glass of water. जो मैक्सिमम बच्चे हैं वो कितने ग्लास वाटर पीते थे, आंसर में आएगा थ्री। सबसे ज्यादा बच्चे थ्री ग्लास ऑफ वाटर पानी, जो थ्री ग्लास ऑफ वाटर है वो पीते थे। ओके, आगे है मैथ्स एक्टिविटी, वो हमें अभी नहीं करनी है। सामने जो पेज है उसमें है फन एक्टिविटी, उसमें देखिए look at the feet of children in your class, everybody wear shoes, look at the sole of the shoes, if there is the number on the sole it is your shoes size. क्या करना है, सारे बच्चे को, सारे बच्चे के पास, सारे चिल्ड्रन के पास शूज होते हैं, उसमें आपको देखना है कि अपने जो शूज है उसमें सोल में आपका जो शूज है उसके साइज लिखा हुआ होता है, वो आपको देखना है और बताना है। तो अकॉर्डिंग टू क्लास ऐसा लिस्ट बनाना है कि कौन से शूज का साइज आपके, अ, कितने बच्चे में, अ, पूरे क्लास में कितने बच्चे ऐसे हैं जिसका स-, शूज का साइज सेवन है, इसका शूज का साइज एट, नाइन और टेन है। तो हम लिस्ट बनाते हैं सेवन, अ, नंबर का शूज जो है वैसे ट्वेल्व बच्चे हैं, एट नंबर का जो शूज है वैसे फिफ्टीन बच्चे हैं। नाइन बच्चे, नाइन जो शूज का साइज है वो है सेवन बच्चे और टेन नंबर का साइज है वैसे थ्री बच्चे हैं। ओके, तो हमें फिर फाइंड फाइंड आउट करना है। फाइंड आउट में क्या करना है, how many children wear eight size shoes. Blank है children. How many children wear eight size shoes, कितने बच्चे हैं जिसके जिसके पैर में एट साइज का शूज होता है। तो ऐसे फिफ्टीन बच्चे हैं, यहाँ पे लिस्ट में दिया है ऐसे कितने बच्चे हैं, फिफ्टीन। तो हमें ब्लैंक में लिखना है fifteen children. Okay, second question, the number of children with nine size shoes is, nine size का जो शूज पहनते हैं वैसे बच्चे कितने हैं, सेवन। तो हम यहाँ पे लिखेंगे सेवन। उसके बाद largest number of children have, सबसे ज्यादा बड़ा, सबसे मोटा जो बड़ा जो शूज होता है, लार्जेस्ट नंबर वाला जो शूज होता है वो कितने बच्चे के पास है, कितने बच्चे का शूज टेन नंबर का है, तो वैसे थ्री बच्चे हैं। ओके, उसके बाद the smallest number of children have size shoes, smallest number of children have twelve size shoes. Okay, समझ में आया सबको? यहाँ पे हमें क्या करना है, जो भी बच्चे हैं उसमें कितने बच्चे का साइज, उसका साइज एट नंबर का है, नाइन नंबर का है, सबसे बड़ा साइज का जो शूज है वो कितने बच्चे पहनते हैं उसका, और सबसे छोटा साइज का शूज है वो कितने बच्चे हैं जिसका छो, सबसे छोटा साइज का शूज यूज करते हैं, वो नंबर हमें लिखने थे। ओके, आज का वीडियो यहीं तक था। अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए वंदे मातरम।